दोस्तो आज के इस वीडियो में हम discuss करेंगे किया self study करने का सही तरीका कौन सा है because इस स्कूल में हम पढ़ रहे हैं उसी स्कूल में वो topper student बैठा होता है जो coaching, जो tuition हम ले रहे हैं वही coaching tuition वो toppers भी ले रहा है तो भई ये 60 और ये 95 का difference हमारे और topper के बीच में कैसे create हो जा रहा है दोस्तो मेरा मानना है कि self study इसके पीछे एक सबसे बरा reason है because we don't know the right way to self study तो आज किस वीडियो में यही discuss करेंगे कि self study करने का सही तरीका क्या है और especially उन students के लिए जो पढ़ाई में अच्छे नहीं है जिनको लगता है कि भाई मैं खुद से पढ़ी नहीं सकता मुझे teachers या tutors की help ही चाहिए तो बिल्कुल आपके लिए वीडियो है अगर आपको लगता है कि भाई मैं खुद से समझ नहीं पाता हूँ chapters को खुद से lesson समझ में ही नहीं आता है तो यह मैं guarantee लेता हूँ कि इस वीडियो के बाद आप जो भी chapter को पढ़ोगे इस तरीके से अगर पढ़ोगे तो इतने अच्छे से समझ जाओगे कि तुम उस chapter को पढ़ाने लाइक हो जाओगे दोस्तो four baby steps है one by one follow करना है और एक बहुत छोटी सी वीडियो है तो बिलकुल अंतक बने रहे हैं हमार साथ दोस्तो first step आता है कि know the theme of the chapter यानि कि यहाँ पे हमें सबसे पहले chapter का theme समझना है theme means कि यह इस chapter में क्या क्या चीज़े हैं किस बाड़े में पढ़ना है और क्या क्या चीज़े मतलब एक overall हमें information ले लेना है chapter के बारे में कि इसमें पढ़ना क्या है और इसको करने के लिए आप अपने topper दोस्त से पूछ सकते हो जिसने और इस chapter को पढ़ रखा है कि इस chapter में है क्या आप एक overview ले लो या फिर अगर आप YouTube पे भी search करके इसकी summary देख सकते हो और इस तरीके से आपको एक chapter का overview first ले लेना है या हमारा first step रहा आपका 5% chapter यहां से prepare हो जाएगा नो जो तो second है कि read it throughly अब आपको क्या करना है जब आपको पता है कि chapter में है क्या तो आपको बस chapter को from starting to end एक बढ़ पढ़ जाना है बिना डुके बहुत ज़्यादा concentration के साथ लेकिन अगर आपको कुछ समझ में आ रहा है समझ में नहीं आ रहा है तो भी tension नहीं लेना है बस आपको एक बढ़ पढ़ जाना है यहाँ पे हमारा aim chapter को समझना नहीं है बलकि यह जानना है कि chapter में है क्या क्या दोस्तो इस step के बाद आपको chapter almost 30% तक समझ में आ जाएगा यह step भी ज़्यादा लंबा नहीं है लंबा से लंबा chapter भी आप 20 से 25 मिनिट में ज़स्त आपको read कर जाना है बहुत ज़्यादा times में invest नहीं करना है नाव दोस्तो आता है third or most important step वो यह है कि अब आपको chapter को slowly topic wise पढ़ना है और समझने की कोसिस करनी है तो अब आप chapter को एक एक करके particular topics लो और उसको धीरे धीरे एक sentence पढ़ो और हर एक sentence को समझने की कोसिस करो और यहाँ पे हमें payment technique को use करना है payment technique मतलब एक topic को पढ़ने के बाद book बंद करो और बिल्कुल एक teacher की तरह उस topic को explain करने की कोसिस करो as if कि आपके सामने एक student बैठा है और जब तक आपको ना लगे कि आपने इसको बिल्कुल एक teacher की तरह पढ़ा दिया है तब तक उस topic पे काम करते रहो और दोस्त यहाँ पे एक चीज़ और discuss करना चाहूंगा होता क्या है कि जब हम इस step के साथ जब chapter को पढ़ रहे होंगे तो कुछ topics होंगे जो हमें समझ में नहीं आ रही है textbook से तो ऐसे में हम लोग क्या करते है कि वह बुक बंद self-study खतम teacher जो पढ़ाएंगे वो पढ़ लेंगे मुझसे self-study नहीं होना यह चीज बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि दोस्त यह जो doubts वाला चीज है यह toppers को भी होता है हो सकता है उनको एक doubt आता है हमें 10 आता है और इस तरीके से आपका third step खतम third step क्या है कि slowly अपने chapter को पढ़ो हर एक topic को detail में समझने की कोसिस करो जो नहीं समझ मैं उसे paper में note कर लो this is our third step और इस step के साथ हमारा 85% chapter prepare हो जाएगा now दोस्तो हमारा last आता है कि आपके जो भी doubts आपने लिखे इस paper में अब इसको clear करने का time आ गया यानि कि clear your doubts अब आप teacher के तुरू इस doubts को clear कर सकते हो YouTube के तुरू doubts को clear कर सकते हो या जो भी resource आपको पसंद है वहां से आप अपने doubts को clear करो और दोस्तो इसी के साथ आपका chapter 100% तक complete हो जाएगा तो दोस्तो यह रहा self study करने का सबसे basic और best तरीका उमीद है यह तरीका आपके पूरे समझ में आ गया होगा और कैसा लगा यह वीडियो या आप हमें अपने likes and comments के तुरू बता सकते हैं बाकी दोस्तों हमारे चैनल के playlist पे जाके आप हमारे बाकी वीडियो को भी चेक कीजिए और अगर आप study के regarding ऐसे knowledgeable वीडियो को miss नहीं करना चाहते हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को ज़रू प्रेस के लिए चैनल को पाकी दोस्तों मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद वंदे मातरम